नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आरस ट्यूटोरियल में आज हम लोग सिगमेंट फ्राइट के मनोविशलेशल वादसिधान के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे जो लोग इस छेतर से संबंदित है एक्जाम दे चुके हैं उनको इसके महतों के बारे में पता अच्छे से समझ लें कि ये टॉपिक बहुत ही बहत्वपूर्ण है आगे आने वाले सभी प्रकार के सिक्षा के संबंदित एक्जामों में इससे एक दो प्रशन बनकर आते हैं कभी कभी उससे ज़्यादा भी प्रशन एक्जाम में समिलित हो सकते हैं तो हम लोग बहुत ही आराम आराम से एक एक पॉइंट को क्लियर करते कोई पढ़ेंगे आप लास्ट तक वीडियो देखेगा क्योंकि इसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण तत्यों को शामिल करने का प्रयास किया गया है तो सरो प्रथम जानते हैं कि इस सिध्धान का नाम तो सबसे पहले पूछ प्रथम जानते हैं तो सिगमन फ्रायट जी ने मनोविश्लेशनल वात का सिध्धान दिया है वह और आस्ट्रिया के रहने वाले थे आस्ट्रिया में वियना एक जगा वहां के रहने वाले थे इनका जीवन काल है 1856 इसवी से लेके 1938 अब हम देखते हैं कि उन्होंने इस सधानत के अंतरगत बाते क्या की हैं मन की तीन आवशक्ताय होती हैं चेतनमन अर्ध चेतनमन तथा अचेतनमन तीन तरह की मन की अवस्ता होती है पहला है चेतनमन चेतनमन मतलब वर्तमान से सम्मंदित जो भी वर्तमान में चल रहा है आपके दिमाग में आपके सामने जो भ यह वो चीज आपको भूल गई, किसी चीज का आप बहुत अच्छे से जानकारी प्राप्त है, फिर भी अचानक से कोई पूछ लेता है, तो दिमाग से स्लिप हो जाता है, तो उस चीज को बोलते हैं कि अर्दचेतनमन, लेकि जब थोड़ा प्रयास करते हैं, दिमाग पे प्रयास करते हैं, फिर भी अच्छानक से कोई चीज आपको बहुत ज़्यादा इच्छा हो और वो ना हो सकी हो, वो पॉसिबल ना हो सका हो, तो वो चीज आपके मन में ही रह जाती है, वो अच्छेतनमन के अंदर आती है, इसके अंतरगत काम शक्ति का भंडार होता है, इस फ्रायट जी के ही दारा दिया गया था, अब हम देखते हैं कि किस प्रकार उन्होंने इन तीनों जो है अवस्थाओं को समझाने का प्रयास किया है, फ्रायट जी के अनुसार उन्होंने एक बर्फ के टुकडे के समान मन को माना है, मन को उन्होंने एक बर्फ के टुकडे के अपने मन को मारते हुए अपने अच्छाओं को दबाते हुए चले आते हैं बहुत सारी च्छाएं जो एक बहुत बड़ा पार्ट के रूप में नो बटा दस्वा भाग जो होता है वो चेतन मन होता है एक बटा दस्वा भाग होता है वो चेतन मन होता है और इन दोनों के को जज़ नहीं करेंगे कि उसके मन में क्या चड़ रहा है बाहर से अगर इनसान खुश दिख रहा है इसका ये बिलकुल मतलब नहीं है कि उसके मन में बहुत ही अच्छे चीज़ें चल रही होगी कभी कभी दिखावे के चक्कर में भी हसना पड़ता है लोगों के सामने तो इस बाहर से इनसान को देख करके उसके आंतरिक मन का पता नहीं लगाया जा सकता है उसके बाद इन्होंने क्या किया है कि मन के अधार पर वक्रितुग के तीन परकार बताएं जो बहुत ही महत्वपून है यह जो ठीन बताया गया है इसको deeply हम पढ़ेंगे उसके बारे में जानकारी अच्छे से प्राप्त करेंगे पहलें तीनों का नाम जान लेते हैं इड यानि की इदम इगो यानि की अहम सूपर इगो यानि की पराहम इड इगो सूपर इगो यानि की इदम अहम पराहम अब बात करतें इड की इड जो है अचेतनमन के अब एक भाग होता है छेतनमन जहने कि 9 बते 10 वा पार्ट जो बड़ा वाला पार्ट था वो इड़ होता है इसमें हमारी अंदर करने की उपनी पूरी करने के लिए मनुष्य का इस पर नियंतरण नहीं होता है इसमें काम प्रविर्ति का भंडार होता है ये इच्छाओं की जननी होती है बहुत सारी इच्छाओं रहती है आदमी की पूरीनी होती है और इसके अंदर भरी हुई होती है अत्रिप्त इच्छाओं का भंडार होता है और इसको जो है शैश्वा वस्था से जोडते हुए देखा जाता है इन्होंने आपे बताया है क्योंकि शैश्वा वस्था वे माननीजी एक बालक है वो किसी चीज के लिए जिद कर लेता है और जब वो जिद कर लेता है तो वो उसको पूरा करने की पूरी कुशिश करता है कि किसी भी प्रकार से उसकी जिद उसकी डिमांड वो पूरी हो सके तो इसलिए एड को शैश्वा वस्था से जोड़ करके देखा गया है सेकेंड है इगो यानि कि अहम मुसलियम बोलते हैं कि इसके अंदर बड़ा इगो है यानि कि नेगेटिव टर्म में बोलते हैं लेकिन यहां पे हम जब पढ़ेंगे तो हमें लगेगा कि यह एक नेगेटिव टर्म नहीं यह एक पॉजिटिव टर्म के रूप में उभरा हुआ है तो हम बात करते हैं इगो की इगो मतलब अहम होता है यह वास्तविक्ता होती है यानि कि सच्चाई जो है वो यही होती इगो होती है यह उचित और अनुचित में ताल में बैठाते हुए समायोजन करके रखती है क्या सही है क्या गलत है हमें क्या करना चाहिए वो सारी चीजे इसी के अंदर आती है और इड़ पे नियंतर रखने का पूरा का पूरा काम इगो करता है अगर हमारे मन में कुछ गलत चल रहा है हम जबर जस्ति उसको पूरा करना चाहते हैं तो उसका पूरा नियंतर नियानी क एक सिपाही की तरह काम करता है इगो ये चीज बाले अवस्ता में उन्हीं शुरू हो जाती है तब बच्चा मतलब इस लाइक हो जाता है कि वो सोच सके कि क्या चीज अच्छी है क्या नहीं अच्छी हमें किस तरह करना चाहिए या नहीं करना चाहिए हमारे लिए फायदे इसको फ्रायर जी ने कि शोरा वस्ता से जोडते हुए रखा है कि उस समय बच्चा अपने आपको बहुत अच्छा दिखाने की कोशिश करता है कि एक नातिक स्वरूप अपने आपको देने की कोशिश करता है कि जो भी है वो परफेक्ट है अच्छा है तो इस तरीके से ये तीन चीज़ें हैं एड एगो और सूपर एगो फ्रायट जी ने मूल प्रवितियों के उपर भी बात की है सरप्रतन में जा लेते हैं कि मूल प्रविति के जनक कौन थे मूल प्रविति के जनक मैकडूगल जी है लेकिन फ्रायट जी ने भी इसके उपर थोड़ा काम किया है फ्रायट जी ने मूल प्रवितियों को दो इस्तापित किया जाता है जो निर्मार कारी आधितें होती हैं वही और जा से तथा जीवन से सिंबंद स्थापित करती है जीवन की मूर प्रविति है जिसको उन्होंने नाम दिया है फ्रायर जी ने नाम दिया इरोज और दूसरी है मृत्य की मूर प्रविति जो विनास कारी होती है विनास से संबंद रखती है उसको उन्होंने नाम दिया है थैना टॉस अब हम दो औ और बातें देख लेते हैं पहला है और डिपस गरंथी लड़के का उसके मां के प्रति ज्यादा प्रेम और उसने दिखाना यह और डिपस गरंथी के कारण होती है और लड़की का पिता के प्रति ज्यादा प्रेम और उसने दिखाना इलेक्ट्रा गरंथी की वज़े से होती ह तो आज की हमारे class के लिए इतना ही, अगले turn पे हम कुछ नए तथियों के साथ आपके सामने हाजिर होंगे, अगर आपको कुछ सुझाव देना है तो आप हमारे comment box में जरूर हमें सुझाव दें, और हमारे चैनल को subscribe करें, वीडियो को like करें, अपने दोस्तों तक share करें, पह अन्यवाद